Hi guys, welcome to my educational channel. सबसे पहले तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको सब इंफॉर्मेशन सबसे जल्दी मिल सके। अब अपना काम है construction. You have to construct the angle of 30 degree. That angle of 30 degree using only compass. अगर कंपास से आपको 30 डिग्री एंगल ड्रॉ करना है तो सबसे पहले आप ड्रॉ करेंगे एक रे। एक रे ड्रॉ करने के लिए जस्ट पेंसिल और स्केल यूज करो। ये पॉइंट ऑफ ओरिजिन है, इसको लिख दिया बी, ये हो गया सी। आप, आपको एक कंपास यूज करना है, कंपास में कोई भी आप मेजर ले सकते हैं। बी को सेंटर पकड़ के एक आर्क ड्रॉ करना है। अब ये मेजर को चेंज नहीं करना, जहां पर इंटरसेक्शन हुआ है वो इंटरसेक्शन से और एक ड्रॉ करेंगे। ये रे को जहां पर हमने इंटरसेक्ट किया है, जहां पर कट किया है, वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन और ये ओरिजिन अगर हम ज्वाइन करते हैं तो ये तो अपना 60 डिग्री होता है, लेकिन हमको होना 30 डिग्री। तो अब हमको इसको बाइसेक्ट करेंगे। बाइसेक्ट करेंगे मतलब इसके टू इक्वल पार्ट्स करेंगे। अब जो भी डिस्टेंस है उसको हम थोड़ा इंक्रीज कर सकते हैं। थोड़ा इंक्रीज करने के बाद जहां पर दोनों रेस को ये आर्क ने इंटरसेक्ट किया है वो पॉइंट को सेंटर पकड़ो और बीच में आर्क ड्रॉ करो। नाउ दूसरे पॉइंट को सेंटर पकड़ो, इसे इंटरसेक्ट किया, आपको मिल गया ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन अगर ये वर्टेक्स से हमने ज्वाइन किया, यहां पर हमने एक रे ड्रॉ किया, ये हो गया अपना 30 degree. This is 30 degree, this is 30 degree और टोटल होता है 60 डिग्री। तो ये प्रोट्रैक्टर से अब हम चेक कर सकते हैं कि अपना 30 डिग्री एंगल आया क्या। अब सबसे नीचे की जो रे है जीरो को कोइंसाइड होती है। अब हमने जो ड्रॉ किया वो होता है 30 को कोइंसाइड और उसके पहले जो ड्रॉ किया था वो था 60 को कोइंसाइड। इट मींस यहां पर हमने जो एंगल ड्रॉ किया है वो होता है 30 डिग्री एंगल। इसको हम नाम दे सकते हैं ए। यहां पर तैयार हो गया angle A B C. Now you can write angle A B C is equals to 30 degree. तो कंपास से हमने प्रोट्रैक्टर से चेक किया, ये आ गया 30 डिग्री एंगल। Thank you.